जिस तरीके से हिंदू संगठन के जो लोग थे वो इस बात का समर्थन कर रहे थे कि इसको काउ हग डे घोषित कर देना चाहिए, लेकिन आज सरकार ने ये अपील वापस ले ली है। इसको लेकर के अब जब सरकार ने अपील वापस ली है तो क्या जो हिंदू संगठन के लोग हैं क्या इसको लेकर विरोध कर सकते हैं?
देखिए, ये तो अभी कहा नहीं जा सकता कि विरोध कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये जरूर बात है कि सरकार ने मीम्स और मजाक के चलते ये अपील जरूर वापस ले ली है। लेकिन कई हिंदू संगठन है वो अभी भी कह रहे हैं कि हम अब चौदह फरवरी जो है उसको काउ हग डे बनाएंगे। और इस तरीके इस तरीके से जो है जो एक गाय को लेकर के एक जो वैदिक परंपरा आ रही है, जिसे कह सकते हैं कि वैदिक चिकित्सा, वैदिक परंपरा में जो है उसमें गाय का बड़ा महत्व है और गाय से चिकित्सा, गाय के कई चीजों से भी चिकित्सा, दूध भी चिकित्सा लायक या कई और चीज तरह से भी गाय के साथ गाय के स्पर्श को करके जो है उससे भी चिकित्सा होती है। और आज मॉडर्न वर्ल्ड जो है उसमें भी ये साबित हो रहा है, विदेशों में भी ये गाय काओ को हक करने की चिकित्सा के, नीदरलैंड की बात करें, अमेरिका की बात करें, वहां पर इसका प्रचलन है और तेजी से बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पर भी कुछ हिंदू संगठन है जो ये कह रहे हैं कि हम काउ हग डे जो है वो 14 फरवरी को बनाएंगे, क्योंकि देखिए एनिमल वेलफेयर बोर्ड का जो मकसद था काउ हग डे बनाने का, की अपील करने का, उसके पीछे यही था कि हम गाय को या पालतू जानवरों को उनकी महत्वता को जाने, क्योंकि हम कुत्ता बिल्ली खासतौर से शहरी इलाकों में कुत्ता और बिल्ली पालतू जानवरों के रूप में पालते हैं और जाहिर सी बात है वो उनसे खेलते हैं, उनको गले लगाते हैं या स्पर्श करते हैं, तो तनाव एक तरह से दूर होता है। तो गाय तो आ, को तो एक ऊंचा दर्जा दिया गया है, क्योंकि गाय का दूध भी बहुत महत्वपूर्ण है, पूजनीय भी है, कामधेनु भी कहा जाता है, और गायों को स्पर्श करने से भी तनाव जो है वो दूर होता है। तो इसलिए इस चीज को ध्यान में रखते हुए एनिमल वेलफेयर बोर्ड जो है उन्होंने इस तरह की अपील Social Media पे की थी।
जी।